नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरचे दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहदी महतोपून जानकारी को ले करके जी हाँ आए आज हम सभी जानते हैं सिर्फ तीन दिनों में पाएं बवासीर से राहत घरेलू उपायों के द्वारा ये है आज का टॉपिक आप सभी के लिए बवासीर या पाइल्स एक खतरनाक बिमारी है बवासीर दो प्रकार की होती है आम भाशा में इसको खुनी और वादी बवासीर के नाम से जाना जाता है कहीं पर इसे महरेशी के नाम से भी जाना जाता है खुनी बवासीर में किसी प्रकार की तकलीफ नहीं होती है किवल खुन आता है पहले पकाने में लगके फिर तपक के फिर पिछकारी की तरह से सिर्फ खुन आने लगता है इसके अंदर मस्सा होता है जो कि अंदर की तरफ होता है फिर बाद में बाहर आने लगता है टट्ट बवासिर रहने पर पेट खराब रहता है कबज बना रहता है गैस बनती है बवासिर की वजह से पेट खराब हमेशा रहता है आपका बना रहता है नकी पेट गडबड की वजह से बवासिर होती है इसमें जलन दर्द खुजली शरीर में बेचैने काम में मन न लगना इत्याद तट्टी कड़ी होने पर इसमें खून भी आ सकता है इसमें मस्ता अंदर होता है मस्ता अंदर होने की वजह से पखाने का रास्ता छोटा पड़ जाता है और चुनन फट जाता है और यहां घाव हो जाता है उसे डॉक्टर अपनी जबान में फीशर भी कहते हैं जिससे असहाय जलन और पीडा होती है आपको जो सहन नहीं हो सकता है खुनी बवासीर का एक दिन में इलाज अगर आप बवासीर से परिशान है चाहे वो खुनी हो चाहे वादी तो ये प्रयोग आपके लिए रामबान से कम नहीं है इस प्रयोग से पुराने से पुराना बवासीर भी एक से तीन दिन में सही हो जाएगा इस इलाज से एक दिन में ही रक्त स्त्राव बंध हो जाता है बड़ा सस्ता एवं सरल उपाय है कई बार इसको जरूर लोग अपनाते रहते हैं और इसको बताते भी रहते हैं अगर आप नहीं जानते हैं तो इसलिए आज हम आपके लिए यह जहन करके दिन में तीन बार रोजाना सेवन करने से लाब मिलता है दस ग्राम गेंदे के पत्ते दो ग्राम काली मिर्च को एक साथ पीस करके पीने से बवासीर के रोग में लाब होता है खुनी बवासीर में पांच से दस ग्राम गेंदे के फूलों की पंखुडियों को घी में भ को दो लिटर पानी में भिंगो दें और सुबह इसका रस निकाल लें इस रस को 15-20 ग्राम के मातरा में सेवन करें इससे बवासीर रोग में आराम मिलता है खुनी बवासीर में गेंदे के फूलों का 5-10 ग्राम रस दिन में 2-3 बार सेवन करना बहुत ही लावकारी होता है गें अभी कोई आयरुवेदिक प्रियोग कर रहे हूं आप तो आपको थोड़ा लंबे समय तक इसका प्रियोग करते रहना चाहिए बवासीर की सूजन के बारे में आईए अब जान लेते हैं गेंदे के फूल या पत्तों का रस निकाल करके पिए इससे वादी बवासीर के भी के वादी और खूनी हर प्रकार की बवासीर ठीक हो जाती है बवासीर को जड़ से दूर करने के लिए और पुनह ना होने के लिए चांच सरवोतम दवा के रूप में कारी करती है दो पहर के भोजन के बाद चांच में डेढ़ गराम यानि के चोथाई चमच पीसी हुई अजवाईन और एक गराम सेंधा नमक मिला करके पीने से बवासीर में लाभ होता है और नश्ट हुए बवासीर के मस्से पुनह उत्पन्न नहीं होते हैं ये भी बहुत जरूरी होता है किवल रोग ठीक करना नहीं जरूरी है वापस रोग नहों इस बात का ध्यान रखना भी बहुत जरूरी है अब आये जानते हैं हार सिंगार के बारे में हार सिंगार के दो गराम फूलों को 30 गराम पानी में रात को भिंगो करके रखें सुबह फूलों को पानी में मसल कर छान लें और एक चमच खांड मिला करके खाली पेट खाएं रोज एक सबता खाने से बवसीर मिड़ जाता है या आपको लाब होता है और बवासेर ठीक हो जाता है या हार सिंगार के बीजों को छिल लें और 10 ग्राम बीज में 3 ग्राम काली मिर्च मिला करके पीसकर गुदा पर लगाने से बादी बवासेर ठीक हो जाती है कपूर का प्रियोग जी हां कपूर रसोत चाकसू और नीम का फूल सब को 10-10 ग्राम कूट करके पाउडर बना लें मूली को लंबाई में बीच से काट करके उसमें सब के पाउडर को भरें और मूली को कपड़े से लपेतें तथा मिट्टी लगा करके आग में भून लें भून जाने पर मूली के ऊपर से मिट्टी और कपड़े को उतार कर उसे शिल बट्टे यानि के पत्थर पर पीछ लें और मतर के बराबर गोलियां बना लें एक गोली प्रती दिन सुबह खाली पेत पानी से लेने पर एक सब ताह में ही बवासीर ठीक हो जाती है वन गोवी के बारे में आप जानते हैं वन गोवी के पत्तों को कुट करके उसका रस निकाल करके दिन में तीन से चार बार बवासीर के मसो पर लगाएं इसको लगाने से एक सब ताह में ही मस से ठीक हो जाते हैं मुली के प्रेयोग मुली के 125 मिली लीटर रस में 100 ग्राम जलेवी को मिला करके एक घंटे तक रखें एक घंटे बाद जलेवी को खा करके रस को पी ले इस क्रिया को 1 सबताह तक करने से बवासीर रोग ठीक हो जाता है इसके अलावा अब आइए जानते हैं आखरी प्रयोग के बारे में रीथा या अरीथा के बारे में जिसको आप बाल दोने के लिए भी प्रयोग करते हैं रीठा के छिलके को कूट करके आग पर जला करके कुईला बना लें इसके कुईले के बराबर मातरा में पपरिया कथा मिला करके चून बना करके रख लें लगभग एक ग्राम का चोथा भाग की मातरा में लेकर मलाई या मक्षन में मिलाकर प्रती दिन सुबह शाम खाने से मसों में होने वाली खुजली एवं जख्म नश्ट होते हैं या रीठा के छिलके को जला करके भस्म बनाएं और एक गराम शहत के साथ चाटने से भी बवासीर में खुन का गिरना बंद हो जाता है जिहां दोस्तों खुनी और बादी बवासीर को मिटाने के लिए ये बेहद ही कुछ एक महतोपून घरेलू और शदियां थी बस इनका प्रियोग आपको पेसेंस के साथ खरना होता है आपको बहुत लाफ होता है अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बहुत ही महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों